हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में कक्षा 11th विषय होगा आपका अर्थशास्त्र यानी कि Economics का जो जैक की तरफ से वार्षिक परीक्षा के लिए मॉडल प्रश्न पत्र जारी हुआ है उसका हम इस वीडियो के अंदर कंप्लीट सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो वीडियो को बच्चों आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए, आप सभी को एग्जाम देने से पहले कुछ ये सामान्य निर्देश हैं, इनको भी पढ़ लेना एक बार जरूरी है। देखो, कुल प्रश्न आपके 40 पूछे जाएंगे ऑब्जेक्टिव। सभी प्रश्नों के उत्तर अनिवार्य है। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित किया गया है। प्रत्येक प्रश्न के 4 विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प का चयन आपको करना है। गलत उत्तर के लिए कोई भी अंक नहीं काटा जाएगा। ये कुछ आपके सामान्य निर्देश है। बात करते हैं बच्चों पहले क्वेश्चन की। तो पहले क्वेश्चन से पहले मैं आप सभी को बता दूं बच्चों, मैंने बाकी सब्जेक्ट का मॉडल प्रश्न पत्र जो का सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन वीडियो है वो अपलोड कर दिया है। अभी तक आपने उन मॉडल प्रश्न पत्र का सॉल्यूशन नहीं देखा है तो चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट बना हुआ है, जाकर सॉल्यूशन भी देख लीजिएगा। तो देखिए, आज का जो पहला क्वेश्चन है पूछ रहा है सांख्यिकी का कार्य निम्न में से कौन सा नहीं है। तो इस सांख्यिकी के अंदर हम आंकड़ों का पूर्वानुमान नहीं लगाते बच्चों, ऑप्शन नंबर हमारा डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, श्याम लकड़ी से फर्नीचर का निर्माण बिक्री के उद्देश्य से करता है। यहाँ श्याम है तो यहाँ जो श्याम है क्या है, उत्पादक है, क्योंकि उत्पाद कर रहा है बच्चों, एक नई चीज बना रहा है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। पूछ रहा है आंकड़ों का संग्रह करने वाला व्यक्ति क्या कहलाएगा। जो आंकड़ों को इकट्ठा करेगा उसको कहेंगे हम गणनाकार। ऑप्शन नंबर हमारा ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पूछ रहा है स्वतंत्र भारत में पहली जनगणना किस वर्ष हुई थी। तो भारत में जो पहली जनगणना की गई थी भाई वो 1951 में की गई थी। ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, समय के अनुसार समूहित किए जाने वाले आंकड़ों के वर्गीकरण को कहते हैं। तो इसको कहा जाएगा कालानुक्रमिक वर्गीकरण। ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, किसी वर्ग का मध्य बिंदु का मान ज्ञात किया जाता है। तो ये जो मान है हमारा ये ज्ञात किया जाएगा उच्च वर्ग सीमा तथा निम्न वर्ग सीमा के औसत द्वारा, यानी कि हमें एवरेज बच्चों का निकालना होगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, परास से तात्पर्य है। देखिए, परास से है अधिकतम व न्यूनतम प्रेक्षणों के बीच का अंतर। ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, वृत्त आरेख है। तो जो वृत्त आरेख होता है वो क्या है, एक विमीय आरेख होता है। ऑप्शन नंबर हमारा ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पूछ रहा है आयत चित्र के माध्यम से ज्ञात किया जा सकता है। तो हम ज्ञात कर सकते हैं भाई बहुलक मोड को। ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वृत्त आरेख में वृत्तों को 100 बराबर भागों में बांटा जाता है, जिसमें प्रत्येक भाग का अंश कितना होगा, ये आपको बताना है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों। इसका राइट आंसर हो जाएगा 3.6 डिग्री, क्योंकि बच्चों देखो जो एक सर्किल होता है उसके अंदर जो कोण बनता है वो कितना बनता है, 360 डिग्री बनता है। अब आपने 100 भाग कर लिए, 100 का आपने डिवाइड कर दिया, राइट।
एक जीरो से आपका एक जीरो गया, भाग लगाओगे तो कितना मिलेगा आपको, तीन पॉइंट सिक्स डिग्री मिल जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। पूछ रहा है दिए गए आंकड़ों से बहुलक का मान ज्ञात कीजिए। बहुलक आपसे पूछा जा रहा है, तो बहुलक क्या होता है भाई? बहुलक वे वाली संख्या होती है जो क्या आती है, ज़्यादा बार आती है बच्चों। जो आंकड़ा ज़्यादा बार आएगा वही हमारा क्या है, बहुलक हो जाएगा। तो आप इन आंकड़ों में देखोगे ना तो आपको जो छब्बीस है बच्चों वो सबसे ज़्यादा बार आ रहा है, कितनी बार, तीन बार आ रहा है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी चला जाएगा, छब्बीस बहुलक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चतुर्थक वह मान है जो दिए गए आंकड़ों को बांटती है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ये हो जाएगा चार बराबर भागों में, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से माध्यिक माध्यिक माध्यिका की एक विशेषता कौन सी है? बताइए भाई माध्यिका की क्या विशेषता होती है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है। तो जो पहला ऑप्शन है ये है आंकड़ों को दो बराबर भागों में बांटती है, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पूछ रहा है निम्न दिए गए आंकड़ों से परास की गणना कीजिए। तो जब आप परास की गणना करते हो तो आपको मिलेगा भाई यहाँ से एक सौ तीस, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पूछ रहा है निम्न में से कौन वितरण की असमानता की माप करता है? तो ये जो असमानता की माप करेगा ये हो जाएगा आपका लोरज चक्र, लोरेंज वक्र कह दो बच्चों, वक्र है ना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दिए गए आंकड़ों से मानक विचलन की गणना कीजिए। तो मानक विचलन निकालना है तो ये आपका हो जाएगा भाई ऑप्शन नंबर आपकी चली जाएगी one point four one four, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्न चित्र में दो चरों के बीच किस प्रकार के सह संबंध को दर्शाता है? तो बताइए किस प्रकार के सह संबंध को ये दर्शाएगा बच्चों। एक वक्र आपको दिया हुआ है तो ये आपको पूर्णतः धनात्मक सहबंध को दर्शाता है, क्योंकि क्या है आपकी प्लस एक्स अक्ष की ओर है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। पूछ रहा है पियर्सन सह संबंध गुणांक का मान होता है। तो इसका जो गुणांक का मान होता है वो प्लस एक और माइनस एक के बीच में होता है, ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कीमत सूचकांक क्या मापता है? जो कीमत सूचकांक है आपका वो आधार वर्ष की तुलना में वर्तमान वर्ष की कीमतों की औसत परिवर्तन को मापता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन क्या है, पासे का मूल्य सूचकांक में भार के रूप में किस मान को लिया जाता है? तो इसमें लिया जाएगा भाई आपको क्यू वन को, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है, पूछ रहा है आपसे भारत में लौह एवं इस्पात उद्योग का विकास प्रारंभ हुआ। तो ये कब प्रारंभ हुआ था? ये हुआ था आपका जब स्टार्ट हुई थी भाई कौन शताब्दी, बीसवीं शताब्दी हुई थी, उसके प्रारंभ में ये हो गया था, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिए, भारत में जनांकिकी संक्रमण का प्रथम सोपान किस अवधि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाएगा आपका वर्ष 1921 पूर्व, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय नियोजन में प्रयुक्त शब्द पंचवर्षीय योजना किस देश से ली गई है? तो ये ली गई है भाई पूर्व सोवियत रूस से, यानी कि पूर्व सोवियत रूस से, यूएसएसआर से बच्चों। अगला क्वेश्चन है, प्रेस शुल्क लगाया जाता है, तो ये लगाया जाएगा आयातित वस्तुओं पर, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत जैसे देशों में लघु उद्योग को प्रोत्साहित करने के क्या कारण हो सकते हैं? कूटों का प्रयोग करते हुए सही विकल्प का चयन कीजिए। तो बताइए सही विकल्प का आपको आंसर बताना है। तो जो क्वेश्चन नंबर आपका बच्चों 25 है ना, इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका 1 तथा 2। आप देख सकते हो यहाँ पर पहला जो ऑप्शन है उसमें क्या है, निम्न पूंजी की आवश्यकता होती है और अधिक रोजगार का सृजन करने में क्या होना चाहिए, सक्षम होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, विश्व व्यापार संगठन का गठन किस वर्ष किया गया था? तो ये किया गया था भैया आपका उन्नीस सौ पचानवे में, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नई आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के तीन उपवर्ग हैं। तो तीन उपवर्ग कौन कौन से हैं आपके? उदारीकरण भी है, निजीकरण भी है, वैश्वीकरण भी है, इसलिए आपका उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ the above, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के लिए सुरक्षित उद्योगों की संख्या कितनी है? तो ये है आपकी तीन, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारत सरकार ने शिक्षा का अधिकार अधिनियम को किस वर्ष लागू किया? तो ये जो लागू किया गया था आपका, ये 2009 में लागू किया गया था, जिसे हम आर टी ई के नाम से बच्चों जानते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, विश्व ज्ञान अर्थव्यवस्था के श्रेष्ठ प्रयोग करने वाला देश माना जाता है। तो देश का नाम क्या है भाई? आयरलैंड, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मानव पूंजी के संदर्भ में निम्न कथन और कारण पर विचार कीजिए। तो कथन जो आपका ए है, मानव पूंजी अदृश्य होती है। कारण बी है, यह धारक के मस्तिष्क में रची बसी होती है। उक्त कथन और कारक के संबंध में कौन सा विकल्प सही होगा? तो बताइए भाई कौन सा विकल्प सही होने वाला है। तो जो आपका ए और आर दोनों ही क्या हो जाएंगे भाई, सही हो जाएंगे, क्योंकि आर ए की क्या करता है, सही व्याख्या करता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन प्लेड का संबंध किससे है? तो बताइए इसका संबंध किससे होगा? इसका जो संबंध होगा वो दूध के उत्पादन से होगा, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण मित्र प्रौद्योगिकी का संबंध निम्न में से है। तो इसका जो संबंध होता है वो कृषि में जैविक खाद के प्रयोग से होता है, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारत में अधिकांश श्रमिकों के रोजगार का स्रोत निम्न में से क्या है? तो ये है आपका प्राथमिक क्षेत्र, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निर्माण मजदूर निम्न में से क्या कहलाते हैं? तो ये आपके कहलाए जाएंगे दिहाड़ी मजदूर वाले श्रमिक, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नवीकरणीय संसाधनों का एक आपको उदाहरण देना है। तो क्या होते हैं भाई ये? वनों में पेड़ और समुद्र में मछलियाँ, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन का उद्देश्य क्या था भाई? तो चिपको जो आंदोलन लड़ा गया था उसका जो प्रमुख उद्देश्य था वो क्या था? हिमालय पर्वत में वनों की क्या करें हम, संरक्षण करें, वनों को बचाएं, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, वैश्विक उष्णता का प्रमुख कारण क्या है? तो बताइए इसका प्रमुख कारण क्या है भाई? इसका जो प्रमुख कारण है वो है ग्रीन हाउस गैसों में वृद्धि, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चीन के ग्रामीण क्षेत्रों में प्रारंभ किए गए कैप्यून कैमेयून कैम्यून है बच्चों, ये कैम्यून का संबंध निम्न से है। इसका जो संबंध है वो सामूहिक खेती से है, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मानव विकास संकेतों के आधार पर निम्न में से कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो बताइए कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? ये आपका है चाइना, ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। तो बच्चों ये था आपके Economics पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन। I hope कि आपको सॉल्यूशन काफ़ी अच्छा लगा होगा। यदि आपको सॉल्यूशन अच्छा लगा हो तो भाई वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो मिलते हैं और एक बेहतर वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।